लगातार लेटेस्ट एजूकेशनल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें इंसाइट स्टेडी फोरूम चैनल को और प्रेस करें बिल आइकन में औल को सभी नोटिफिकेशन्स पाने के लिए नमस्कार, वेलकम टू इंसाइट स्टेडी फोरूम आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सीटिट का EBS का Slavers के है काफी important है कि आप लोग जाने कौन-कौन से important topics को रखा गया है जो काफी important है आपके लिए क्योंकि उन topics से काफी questions आते हैं अब यहाँ पर सबसे important बात यह है कि ऐसा नहीं होता है कि मान लिजिए अगर किसी भी exam के लिए जो given topics हैं, मान लिजिए किसी book के अंदर 20 topics given हैं, ठीक है, आपको 20 chapter पढ़ने हैं और फिर आपको exam देना हैं, तो ऐसा नहीं है कि 200 chapters से सारे question एक को लाएंगे, ऐसा नहीं होता है, इन 20 chapter में से आपको at least 8 to 10 chapters को filter करना होता है, और उनहीं से maximum यानी लगभग 70 to 80 percent questions वहीं से आते हैं, बाकी के 10 chapters जो होते हैं, उनसे कभी कभी questions आते हैं, ठीक है, तो आपको यह filter out करना है, और यह आपको प्रतेक syllabus में करना है, चाहें वो EBS का हो, या pedagogy का हो, या mathematics का हो, या क बात करेंगे EBS में, ठीक है, EBS में हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम EBS को deal करें, और किस तरीके से हम अपने परियावरण अध्यान को समझें, कि कौन-कौन से important topics हैं, जो हमको मतलब पढ़ने ही पढ़ने हैं, उनसे हमको questions जरूर हमारे exam में देखने को मिलने वाले हैं, तो सबसे पहले हम बात करेंगे content A में, यहाँ पर आपसे questions आएंगे family and friends में, ठीक है, और family and friends के अगर हम बात करें, तो इसके अंदर कुछ subtopics दिया गया हैं, जैसे उनके 20 संबंध कौन-कौन से होंगे, work and play किस तरीके से, कार्य होगा और खेल-कूत किस तरीके से, बच्चे कर देखेंगे, कि जो animals हैं और जो plant हैं, ठीक है, यहाँ से questions definitely पूछे गए हैं, और कई बार पूछे गए हैं, मतलब अगर आप paper उठा के देखेंगे, तो आपको प्रतेक वर्स, इन दो topics से questions जरूर मिलेंगे, animals और plants से, और questions का जो level है, वो काफी अच्छा है, यानि अगर books हैं, अगर आप उसको deal करेंगे, उसको पढ़ेंगे, तो उसको पढ़ करके सायद आप animals और plants के जो questions पूछे गए हैं, उनको solve नहीं कर पाएंगे, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा इसके beyond जाना पड़ेगा, इसके थोड़ा सा परे जाना ही पड़ेगा, चिंता की बात नहीं है, तो आप ध्यान रखेंगे, animals और plants से questions बहुत आते हैं, उसके बाद में food से questions आते हैं, अब food के लिए questions कैसे कैसे आएंगे, कि food हमारे लिए क्यों important है, food से मिलने माले कौन-कौन से important nutrients हमको मिलते हैं, कौन-कौन से पोशक पदार्थ मिलते हैं, और food क्यों हमारे important है, दूसरा है shelter, shelter का मतलब क्या होता है, निवासिस्थान, प्रतेक प्राणी के लिए, जीवित रहने के लिए, निवासिस्थान जरूरी है, भोजन के साथ साथ, भोजन की तो अब सकता पड़ती ही पड़ती है, जीवित रहने के लिए, परन्तु, shelter भी अत्यंद होता है, और प्रतेक पक्षी के लिए, या प्रतेक जो living animal है, उसके लिए अपने हिसाब से अलग-अलग shelter हो सकते हैं, because कुछ ऐसे animals होते हैं, जो water में, यानि जो aquatic life जीते हैं, तो उनका shelter क्या है, उनका जो रहने का स्थान है, निवास स्थान है, shelter है, वो है, aquatic life, पानी है, कि कुछ ऐसे हो सकते हैं, जो temporary हो, कुछ हो सकते हो, permanent हो, ठीक है, इस्थाई और आइस्थाई हो सकते हैं, तो यहाँ पे कुछ questions पूछे भी गए हैं, और कई बार questions नहीं भी पूछे गए हैं, तो फिलहाल इसको हम deal करेंगे, जब पढ़ेंगे इसको, ठीक है, उसके बाद में जो समस्य उत्पन हो रही है, तो वो सारी बाते हम इसमें करेंगे, ठीक है, water से questions आने के chances रहते हैं, travel, उसके बाद में, things we make and do, यानि ऐसे चीज़े जो हम बनाते हैं, और कुछ चीजों को हम कर सकते हैं, जैसे महान लिजिए, कई सारे sport होते हैं, कई सारे खेल कूद के sport होत करते हैं, उसमें हम participate करते हैं, और कई सारे चीज़े हम बनाते हैं, जैसे महान लिजिए, कुछ paintings को हम बनाते हैं, कुछ paintings को हम बनाते हैं, और कई प्रकार की जो extra activities होती हैं, उनको हम करते हैं, जैसे कुछ लोग shawl को बनाते हैं, अपने handicraft activities करते हैं, तो उसके हिसाब से अल पढ़ेंगे हम यतना हो सकता है और उसके बाद में आता है content B content B में फिलाल जो मेन वो है शिक्षा शास्त्र के कुछ issues है यानि pedagogical issues जो आपके 15 questions यहां से आएंगे और जैसा हम जानते हैं कि total जो EBS होता है वो कितने marks का होता है वो होता है 30 marks का होता है जिसमें 15 content A से आएंगे और 15 content B से आएंगे तो आपको equally ही पढ़ना है ठीक है बस आपको थोड़ा सा filter करना है कि कौन से topics से ज्यादा तर questions आते हैं और किन topics यह questions का level बहुत ही अच्छा होता है यानि उसको हमको बढ़ फिलहाल EBS में हम अच्छे तरीके से marks को gain कर पाएंगे बहतरीन अच्छे marks को अगर हमारी strategy बढ़िया है तो ठीक है और एक बात और मैं आपको बता दूँ कुछ questions ऐसे आते हैं EBS में जिसको हम अगर हमने कोई books नहीं बढ़िया यानि अपने thoughts से अपने विचार से क्योंकि उस चीजों को हम हमारे आसपास होते हुए महसूस करते हैं देखते हैं तो हम उस हिसाब से उस अपने experience से उन questions को हम solve कर लेंगे ठीक है तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे concept and scope of EBS यानि EBS का concept क्या है और उसका scope क्या है उसके बाद हम बात करेंगे significance of EBS यानि EBS का महतु क और integrated जो EBS है वो क्या यानि जो एक तरीके से समावेसी जो EBS है वो क्या है उसके बाद में environmental studies और environmental education ये दोनों क्या है इन दोनों में difference क्या हो सकता है और इन दोनों की जो significance है वो क्या हो सकते है उसके बाद में हम पढ़ेंगे learning principles कौन कौन से important learning principles होते हैं फिर scope and relation to science and social science यानि social science और science से क्या संबंध हो सकते हैं क्या scope हो सकते हैं basically अगर हम बात करें तो science से कुछ questions जरूर EBS के नदर आते हैं तो कौन-कौन से important topics होते हैं EBS के लिए जो हम science को cover करेंगे तो हम पढ़ेंगे तो वो सारी बाते especially जब हम EBS पढ़ेंगे तो हम बात करेंगे और उसके बाद म concept जयानि अपने विचारों को जो हम विचार हमारे होते हैं उनको present करने के जो concept होते हैं और जो तरीके होते हैं वो क्या होते हैं किस तरीके से हम बच्चों को समझा पाएंगे क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं ठीक है जैसा यहां पे एक चीज़ अगर मैं आपको बताऊं अब यहाँ पे लिखा है family and content A में यहाँ पे लिखा हुआ है family and friends, इसका मतलब क्या है कि कोई बच्चा है, माली छोटा बच्चा है कोई है, और फिलाल यहाँ पे तो हम छोटे बच्चों को ही deal करते हैं, ठीक है? तो छोटे बच्चे का जो सबसे पहला school है वो क्या है, इस छोटे बच्चे का सबसे पहला school है वो उसकी family है, या انہी जो भी कुछ वो देखता है, जो भी कुछ वो observe करता है, वो अपने family से observe करता है, जो भी वहाँ पे उसकी members होते हैं, उन से वो सेकता है, ठीक है? तो इसी प्रकार, यहाँ पे कुछ approaches को हम किस तरीके से present करते हैं, concepts को, वो यहाँ पे हम बात करेंगे, उसके बाद में कुछ activities हैं, कुछ गैतिविदिया हम करते रहते हैं, और जो काफ़ important है, learning of a child, पच्चे की education के लिए बहुत important है, उनको हम deal करेंगे, उसके बाद में experimental practical work, ठीक है, जो experimental और practical work कुछ होते हैं, यहाँ से questions कई बार पुछे गए हैं, और आगे भी यहाँ से questions के आने की chance बहुत जादा है, अब यहाँ पे आप देखिए ज़रा, significance of evious, ठीक, यहाँ से questions पूछे गए हैं, काफी important रहे गई है, उसके बाद में environmental studies, और education से questions पुछे गए हैं, learning principles से questions पूछे गए हैं, कई बार, scope and relation, यहाँ से questions पूछे गए हैं, तो यह कुछ topic काफी important है, जहाँ से questions लागातर पूछे गए हैं, और आपको अच्छे से prepare करना चाहिए, उसके बाद में discussions से questions पूछे गए हैं, ठीक है, उसके बाद यहाँ हम बात करें, जो C, C, E है ठीक है, C का मतलब होता है, continuous, अगला जो C है, उसका मतलब होता है, comprehensive evaluation, यानि जो C, C, E है, इसका मतलब क्या होता है, continuous, comprehensive evaluation, यानि सतत व्यापक मुल्यांकन, ठीक है, यह बहुत ज़रूरी होता है, continuous, comprehensive evaluation, जो है, इसको CVC द्वारा, 2009 या 10 में introduced किया गया था, और यह काफी important है, एक बच्चे के educational development करने के लिए, अब किस तरीके से important है, इसमें जो continuous यानि लगातार हम उस बच्चे को evaluate करते हैं, class के अंदर, ठीक है, दूसरे सी का मतलब होता है, comprehensive यानि व्यापक तरीके से, एक बच्चे की हम व्यापक तरीके से, उसको हम evaluate करें, उसका हम मुल्यांकन करे उसके बाद है, teaching, materials, aids, यहां से questions आते हैं, और उसके बाद में है problems, यानि समस्याएं, तो यह कुछ topics हैं, जो आपको EBS में पढ़ने हैं, और यहां से questions आने के chance बहुत रहते हैं, तो यह कुछ topics को हम deal करेंगे, पूरा अच्छे से पढ़ेंगे, तो यह है slavers और कुछ important books भी हैं, जो आप refer कर सकते हैं, NCRT के अलावा, ठीक है, NCRT से आपको केवल एक overview मिलता है, कुछ एक information का, एक जानकारी मिलते हैं, लेकिन जो questions का level है, उसके हिसाब से आपको कुछ अच्छे books को पढ़ना ही पढ़ेगा, तो कुछ important books के नाम नीचे, description box में उसके link भी मैं दे दू हैं, अगर आपको लगता है कि वो books अच्छी हैं, तो आप उनको purchase भी कर सकते हैं, और इस video में किसी books को sponsor नहीं किया जा रहा है, ठीक है, thank you very much, मिलेंगे next video में, thank you, thanks a lot.